जैसे कि हम ट्रेनिंग में समझा और उसके माद्ध हम से हम यहां पर सीखेंगे आगे हावाकुब 2 के 14 में लिखा है क्योंकि प्रत्वी में प्रत्वी यहवा की महिमा और ग्यान से ऐसे भर जाएगी जैसे कि समुद्र में जल भर जाता है प्रत्वी में प्रत्वी में जल अठाब भर जाता है उसी प्रत्वी में प्रत्वी में पूरी तरीका से भर जाएगा वालेलुया परमेश्वर का यही विजन एक दर्सन है क्योंते हैं परमेश्वर यही आगे करना चाहता है और हमें क्योंते हैं आगे ही स्च्वर चाहता है कर देख की ज्च्वर परिवर्तन परिवर्तन समस्तिक प необход चाही है और परिवर्तन इस प्रकार है, आत्मिक परिवर्तन, आत्मिक परिवर्तन से हम देखा जाए कि एक व्यक्ति का, जब तक वो क्योलते हैं, 32 मा ना लेता है, उसका आत्मिक परिवर्तन नहीं होता, इसलिए हम उसे क्योलते हैं, जब पहले प्रातना करता है, और इसके बाद में नौकरी करते हैं दंदा करते हैं फिर वो क्योंते हैं आर्थिक में जूजे रहते हैं परिसान रहते हैं क्योंकि उसमें क्योंते हैं परमेश्वर का हाथ नहीं रहता है वो काम तो करते हैं लेकिन वो उनका जो काम करते हैं उनका अधान है वो फलता नहीं है इसलिए क्योंते ह आएक परिवर्तन होना जरूरी है और क्यो रेतömक बारे में जानने को मिलता इसमी और स्व परिवर्तन मतलब जो भी है हमारे शरीम रोग हैं क्यों क्यों है हम प्रातनी के दोरा हम उसे हटा सकते हैं जैसिए प्रमेश्वार डॉक्टर серच है आलिलूया तो हम एक क्योंते हैं प्रात्ने के माद्यम से हम क्योंते हैं स्वास्त की परिवर्तन कर सकते हैं और एक जीवन का एक अच्छी जीवन हम विदीद कर सकते हैं इसके माद्यम से हम एक अच्छी और शुकर्द लाइफ को हम विदीद कर सकते हैं यह हमारी जीवन की परिवर्तन है, अलेलुया, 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 अले अलेलूया और मती के क्योंते हैं अथाइस-20 में लिठा हुबाई देखेंगे हम कि उनको मानना से हम और मैं तुमारे अंत तक तुमारे सांत रहोंगा तुम्हें कभी आघू और ना कभी तयागोंगा। अलेलूया परमिश्वर चहता है कभी मैं तुम्हेने छोड़ूंगा ना कभी तैगु कुई तुम जंगल में जाओंगी तुम्हारे साध रहूंगा तुम भी पत्ति में उत्यूहजव थूम्हारे सांसा लिगा करो या 거는 हालिलुइया हालएला पर מीशवर से प्रेम करो परमेशवर के लिपारखो मोह एपने पड़ोशिश यी प्रेम रहको और कियों ऋね जब् applaud agency कोई प्रेकार कोई प्रेशाइं प्रतना उल्ग करो तुम कँभीनों छे तरता है उसकी अन्छलिए परसान कर रहा तो अभी परसानी में है तो हमें उसे क्यालते हैं उसकी दुखों में कभी हमें खुश नहीं हो उसके लिए हमेंप्राफना करना उस इसमाल है कि कोई बात नहीं जो ते हैं यह दुख है लिए कोई मूर्ती खोद कर ना बनाना ना किसी प्षिमा बनाना ऑना उसकी उपाश्ट करना ना तुम मूर्टी पूुझ मुर्ती करना क कि सीजह के था किसी वह वेंख्यांते Qisic aspect कुछन लोग करते हैं कि हम प्रमेशं कते हैं यह रहते हैं यह दोतpower तो यह तो यह तum यह ना करो कि यह तुम एक निर्दोसी ठेलाओगी तुम निर्दोस कहला ल हमें कभी किसी भी बात में हमें परमेश्वर का नाम गैरत महीं लौए वाद्र और यह बचन सिख लाता है और और दो परमेश्वर करना लेकिन कोई काम कांज नहीं करना है वह कि और विस्राम का दिन और हम 세ट को और चाहिं को तूत अपना का आधर करना तो तो किसी दूसरे का खूण नहीं करना किसी के लहू नहीं बहाना हमें किसी का खून नहीं करना किसी जीवित व्यक्ति या पशू की हमें हत्य नहीं करना यह वचन में हमें शिक लाता है किसी दूसरे व्यक्ति खून नहीं बहाना कि और तू विविचार नीजिए किसी दूसरे की समान के वे चौरी नहीं करना कि हमें आग्या देता है परमेश्वा, हम किसी की चोरी नहीं करना है, हलेलुया, तो किसी के विरिद जूटी साक्षी नहीं बनना है, किसी दूसरे वेक्ति की जूटी साक्षी नहीं देना है, ति हम क्योंते हैं, इसमें भागीदारी नहीं बनना है, जूटी काम में हमें भागी के माधियम से में और वी और आगे सीकने को मिला है हमें सी पी एम के बारे में सीखने को मिला सी दिखल वे मतलब चर्च प्लांटिंग मुवमेंट हालीलुया हम पॉंक jó गरन को के त да हम दूसरा दूसरा का दूसरा हमें जो क्योते हैं बाते हैं प्रमिश्वर में देखते हैं व्यक्ति यह का बहुत सारे पाप गी हुए और वह पाप से हमें परमिश्वर से सब्सक्राइब करना और वह मैं चमा करेगा और अनंत जीवन देगा। था मैं परमिश्वर कर दो आपकश्वर पक्राइब करना अब यह पर लाएं और दूसरा है हमें पानी के द्वारा में 32 मा लेना है हो और यह क्योंते हैं मति के 28 के 19 में लिखा हुआ है आप लिख लिजेए पढ़ ले ना नेक्स टाइम हमें प्रमेश दोर से जबनाने के लिए हमें प्रातना करना हुआ चौथा है गोच चेले बनाओ हमें जाके चेले बनाना और मती के 28 के 20 में लिखा हुआ है क्योंते हैं जाके हम चेले बनाना लोगों ठीक है और पाचवा है क्योंते हैं प्रेम करना है सबी लोगों से हमें प्रेम रखना है मती के यहना के 6 के 16 में लिखा हुआ प्रेम के बारे और क्योंते हैं छटवा है क्योंते हैं प्रति भोज क्योंते हैं रोटी तोड़ना और प्रति भोज लेना है हलेलुया जो कुरुंतियों के 11 के 24 में लिखा हुआ है प्रति भोज लेना ये मेरी देह है और इसको हम तोड़ के क्याते हैं कि ये मेरी देह है और इसे तुम खाओगे, इसमनाड काके खाओगे और यह कटोरा लिया और उसमें कहा यह मेरा वाचा हुआ लहु है, हलेलुया, हलेलुया, और शात्वा है क्यों देना, मति के च्छे के दो, तीन और चार में लिखा हुआ, जो हम दान देते हैं, वो हमें हर्शित दिल से देन और लिखा और अट को पथा नहीं चलना चीए, ऐसा दान दें कि हमें क्योलते हैं, गुप्त में दान दें कि ताकि हमारा इस्वर हमें गुप्त में प्रतिफलते, हलेलुया, प्रेस्द लॉट, यह मेरी क्योलते हैं थरा है कुण थोड़ा धीरे भूबेठा हां, धीर धीर अभी पहला देन है बहुत अच्छा आके बढ़ोगे आप लोग बहुत भगवान आपको आके बढ़ाएं